Good morning everyone. आज की डेट है 13 सितंबर 2020। मैं आदित्य लेके आया हूँ editorial notes सेशन। इस सेशन में हम UPSC सहित जो अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, इंपॉर्टेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, उनसे रिलेटेड जो करंट अफेयर्स होता है, जो उनसे रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं, जो मुद्दे होते हैं, उनकी बातें करते हैं। और आइए आज का सेशन बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Pradhanmantri aawas Yojana की, ठीक है। Prime Minister Narendra Modi ने Thursday को एक e-griha pravesh किया था। अगर आप, अ, news में, अ, आपने news देखी हो तो पता होगा आपको। तो उन्होंने वहाँ पे बोला कि it is my dream, it is our endeavour to ensure, uh, that every Indian has his own house by दो हज़ार बाईस, अ, बाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू, यानी 2022 तक हर एक भारतीय का एक अपना घर हो, यही हमारे प्रधानमंत्री का सपना है और, अ, यही हमारा प्रयास है, ऐसा हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था, ठीक है। तो, अ, इसके तहत you know, अ, अब हम बात करते हैं Pradhanmantri aawas Yojana की, कि जिसकी वो बात कर रहे थे Pradhanmantri aawas Yojana की, वो है क्या, ठीक है। तो देखिए, Pradhanmantri aawas Yojana दोनों तरह के इलाकों में, अ, चलती है, ग्रामीण इलाकों में, शहरी इलाकों में, rural and, you know urban areas दोनों के लिए। तो जो Pradhanmantri aawas Yojana है ग्रामीण में, उसका जो मकसद है वो है कि, अ, 2022 तक पक्का हाउस देना हर एक ऐसे, अ, अ, you know, अ, इंसान को, हर एक ऐसे, अ, परिवार को जो कि कच्चे हाउस में रह रहे हैं, जो कि कच्चे घर में रह रहे हैं, उन्हें एक पक्का घर प्रोवाइड कराना जिसमें विथ बेसिक एमेनिटीज़ हों, जिसमें जो आधारभूत सुविधाएँ हैं वो उन्हें मिले, ठीक है। इसका शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव ये है कि लगभग 1 करोड़, अ, घरों को कवर किया जाएगा 2022 तक, मतलब 1 करोड़ परिवारों को एक, अ, पक्का घर मिलेगा, अ, 2022 तक, ऐसा एक टारगेट रखा गया है, इसका जो शॉर्ट टर्म टारगेट है, ठीक है। अब जो ये घर बनेंगे इस स्कीम के तहत, इस प्लान के तहत, वो मिनिमम साइज़ उनका 25 मीटर स्क्वायर होगा, ठीक है, और उनमें एक हाइजीनिक कुकिंग स्पेस भी होगा। अब इसमें जो कॉस्ट आएगा, ठीक है, वो सब कुछ शेयर होगा सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच, अ, 60-40 के रेशियो में। सेंट्रल गवर्नमेंट का 60% शेयर होगा एंड स्टेट गवर्नमेंट का 40%, ठीक है। हालांकि नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं और जो हिमालयन स्टेट्स हैं उनके लिए ये, अ, जो शेयरिंग है वो थोड़ा दूसरे तरीके से है। उनमें, अ, वहाँ पे क्या होगा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई उसका 90% हिस्सा होगा और जो स्टेट गवर्नमेंट हो गई उसका 10% हिस्सा होगा। अब देखिए, इस Pradhanmantri aawas Yojana में सबसे बड़े जो, अ, प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही है कि उतने स्किल्ड मेशंस नहीं मिल रहे, उतने नंबर ऑफ स्किल्ड मेशंस नहीं मिल रहे। मेशंस कहने का मतलब राजगीर होते हैं, जिसे, अ, कॉमन लैंग्वेज में मिस्त्री बोला जाता है, ठीक है। तो, अ, वो काफ़ी संख्या में नहीं मिल रहे हैं और ये एक प्रॉब्लम है। इसको, अ, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए India training and certification programme for masons भी चलाया गया था स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ में, ठीक है। तो ये रही Pradhanmantri aawas Yojana.
अब इसका सिग्निफिकेंस हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, इसका महत्व ये है कि सबसे पहले ये गरीबों को घर प्रोवाइड करेगी, ठीक है, जिससे जो पॉवर्टी है, जो गरीबी है, उससे लड़ने में हमें मदद मिलेगी। नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि इस सौभाग्य स्कीम के तहत इंटरनेट प्रमोशन पहुंचाया जाएगा, इंटरनेट पेनिट्रेशन किया जाएगा, रूरल एरियाज़ में भी, ग्रामीण इलाकों में इंटरनेट की सुविधा पहुंचाई जाएगी, जिससे क्या होगा, जो डिजिटल इंडिया का जो लक्ष्य है, जो ऑब्जेक्टिव है, उसे पूरा करने में मदद मिलेगी। इन सारी चीज़ों के अलावा ये जो स्कीम है गवर्नमेंट की, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कुछ गोल्स को भी पूरा करती है। जैसे goal number one, no poverty, गरीबी एकदम नहीं होगी। Goal number three, good health and wellbeing, इन्हें भी अचीव करने में हेल्प करती है। Goal six of sustainable development goal, जिसका जो है क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन, यानी साफ़ पानी मिले, साफ़ सफाई रहे। Goal seven, affordable and clean energy, ऐसी एनर्जी मिले जो क्लीन हो और जिसे you know लोग अफोर्ड कर सकें। गोल टेन, रिड्यूस्ड इनइक्वालिटी। अच्छा, एक और इससे फ़ायदा है, फ़ायदा ये है कि जो इस, इस स्कीम में ट्रांजैक्शन वगैरह हो रहे हैं वो ट्रांसपेरेंसी ला रहे हैं, ठीक है, बहुत ट्रांसपेरेंट है, डायरेक्टली अकाउंट में ट्रांसफ़र होते हैं जो बेनिफिशियरीज़ हैं, जो लाभार्थी हैं उनके। और इस स्कीम के अंतर्गत जो औरतें हैं उन्हें भी अपना घर बनाने में मदद मिलती है, जिससे उनका जो सोशल स्टेटस है वो थोड़ा और मजबूत होगा। दूसरा हम इशू बात करेंगे ranking of states on support to startup system, startup ecosystem. ये जो रैंकिंग्स होती है स्टेट्स की, ये जारी की जाती है इस बात पे कि स्टेट्स कितना स्टार्टअप इकोसिस्टम को सपोर्ट करते हैं, मतलब वो स्टेट्स में क्या इकोसिस्टम है कि स्टार्टअप इनिशिएटिव्स जो हैं, जो स्टार्टअप बनाने की कंडीशंस होती हैं, वो किन स्टेट्स में अच्छी हैं, इसको लेकर रैंकिंग दी जाती है। तो ये सेकंड एडिशन है इस बार, दूसरी बार ये रैंकिंग दी गई है, ठीक है, by department for promotion of industry and internal trade, ठीक है, D P I I T, ministry of commerce and industry के अंतर्गत आता है ये हमारा इंस्टीट्यूशन। अब इस रैंकिंग का देखिए ऑब्जेक्टिव क्या है। इस रैंकिंग का ऑब्जेक्टिव ये है कि कॉम्पिटिटिवनेस डेवलप होगा, म्यूचुअल लर्निंग डेवलप होगी, स्टेट और यूनियन एक दूसरे से सीखेंगे, स्टेट्स के बीच, स्टेट स्टेट्स एक दूसरे से सीखेंगे, स्टेट्स के बीच कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगा, यूनियन टेरिटरीज़ और स्टेट्स के बीच क्या बोलते हैं, ये सारी चीज़ें डेवलप होंगी, जिससे स्टार्टअप इकोसिस्टम को स्ट्रेंथन करने में, उसकी क्वालिटी बढ़ाने में मदद मिलेगी। स्टेट्स और यूटीज़ को इस रैंकिंग में आ, कई कैटेगरीज में बांटा गया था, जैसे best performers, top performers, leaders, aspiring leaders and emerging startup ecosystem. In categories में इस रैंकिंग को you know categorise किया गया था। गुजरात बेस्ट परफॉर्मर था, ठीक है, और गुजरात के बाद कर्नाटक और केरला का नंबर आता है इस रैंकिंग में। उत्तर प्रदेश एंड तमिलनाडु, ठीक है, ये सबसे नीचे हैं पोजीशन में इस रैंकिंग में। Andaman and Nicobar islands best performer थे कैटेगरी वाई में। सिक्किम ने सबसे बॉटम का प्लेस you know secure किया, सबसे नीचे रहा। और गुजरात ने पिछले साल भी स्टार्टअप इकोसिस्टम्स की जो रैंकिंग है उसमें बेस्ट परफॉर्मर का you know जो पोजीशन होती है, जो टॉप पोजीशन होती है, उसे हासिल की थी इस रैंकिंग में, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट इश्यूज़ की, bradykinin storm. ये क्या है bradykinin storm? देखिए, एक रिसेंट एनालिसिस जो हुआ है कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स का, उसमें एक फिनोमेना निकल के आ रही है सामने, bradykinin storm. डॉक्टर्स जो कोविड नाइन्टीन को ठीक कर रहे हैं वो बताते हैं कि कई बार कोविड वायरस का जो you know severity है, जो उसकी गंभीरता है कि वो कितना ख़तरनाक हो सकता है, इसे you know समझने में प्रॉब्लम होती है, बट bradykinin storm की मदद से इसे समझा जा सकता है। अब bradykinin storm क्या है, ब्रेडिकाइनिन हाइपोथेसिस क्या है, इसके बारे में हम समझ लेते हैं। देखिए, ये जो कोविड वायरस होता है ये ए सी ई टू इस नाम के एंजाइम का यूज़ करता है होस्ट की सेल में जाने के लिए। होस्ट की सेल कहने का मतलब होस्ट जैसे अभी मान लीजिए इंसान है, तो जिनकी सेल में जाने के लिए A C E T, A C E two नाम के एंजाइम का यूज़ करता है। अब ए सी ई टू एंजाइम का फंक्शन क्या होता है? ब्लड प्रेशर को कम करना। क्या करना? ब्लड प्रेशर को कम करना, ठीक है। और अब देखिए वायरस क्या करता है कि ए सी ई के जो लेवल होते हैं उसे कम कर देता है। ए सी ई क्या है? ए सी ई एक ऐसा एंजाइम है जो ए सी ई टू के अपोजिट काम करता है। कहने का मतलब है कि ए सी ई टू क्या करता है? ब्लड प्रेशर को लो करता है। ए सी ई क्या करता है? ये ब्लड प्रेशर को हाई करता है। तो ये वायरस जो है ये ए सी ई का जो लेवल है वो कम कर देता है, यानी जो हाई ब्लड प्रेशर के लिए रिस्पॉन्सिबल क्या है एंजाइम, उसे कम कर देता है, और जो लो ब्लड प्रेशर के लिए एंजाइम रिस्पॉन्सिबल है उसे क्या कर देता है? बढ़ा देता है। ये एक चेन रिएक्शन में होता है और ब्रेडिकाइनिन नाम का जो मॉलिक्यूल है उसका लेवल इस वजह से क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। अब ब्रेडिकाइनिन जो कंपाउंड है उसके you know level बढ़ने से क्या होता है? पेन सेंसेशन और ब्लड प्रेशर फर्दर और लो हो जाता है। तो bradykinin storm जो ये फिनोमेना है जिसको नाम दिया गया है इस पूरी प्रोसेस को, इसकी वजह से क्या होगा? ब्लड वेसल्स फैल जाएंगे। देखिए सामान्य सी बात है कि जो ब्लड प्रेशर होगा जब वो कम होगा तो ब्लड वेसल्स क्या होंगी? इन्फ्लेट होंगी। क्या होंगी? इन्फ्लेट होंगी। इन्फ्लेट कहने का मतलब ये है कि वो फूलेंगी, ठीक है। और जब वो you know expand करेंगी, ठीक है, एक्सपैंड करेंगी तो लीकी हो जाती हैं ब्लड वेसल्स, जिसकी वजह से स्वेलिंग हो जाती है आसपास की टिश्यूज़ में। तो ये है पूरा bradykinin storm नाम का फिनोमेना, ब्रेडिकाइनिन हाइपोथेसिस, ठीक है। इसकी मदद से कोविड नाइन्टीन वायरस, ये जो कोविड सॉरी कोविड वायरस है, इसकी सीवियरिटी को, इसकी गंभीरता को समझने का प्रयास किया जाएगा। नेक्स्ट जो हमारे पास इशू है जिस पे हम बात करेंगे कि इंडिया को चाइना को काउंटर करने के लिए कैसे स्टेप्स लेने चाहिए। देखिए, अभी हम सभी जानते हैं कि इस समय चाइना बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है। बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड कब से है? जब से अप्रैल में जो कन्फ्रंटेशन स्टार्ट हुआ था भारत और चीन की you know army के बीच, ठीक है, और उसमें चीन को कुछ खास सफलता नहीं हासिल हुई। इनफैक्ट चीन के ज़्यादा you know army personnels या आर्मी सोल्जर्स मारे गए, ऐसी खबर आ रही थी। तो उसकी वजह से चीन बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है, ठीक है। अब चीन लगातार हमें किसी न किसी तरीके से you know परेशान करने की कोशिश कर रहा है। तो इस समय इंडिया क्या स्टेप ले सकता है, इन you know हम बात करेंगे इस पर। देखिए, सबसे पहला स्टेप तो आर्म्ड फोर्सेस को लिया जाना चाहिए। आर्म्ड फोर्सेस को सबसे पहले ऑपरेशनल रेडीनेस को you know के लिए तैयार रहना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि अभी आने वाला है विंटर का सीज़न। विंटर के सीज़न के समय जहाँ पे पेंगोंग लेंग के पास या जहाँ पे लेह रीजन में पूरी ये सिचुएशन बनी हुई है, वहाँ पे बहुत कड़ाके की ठंड पड़ती है, बहुत ख़तरनाक ठंड पड़ती है। तो उसके लिए हमें पहली बात सोल्जर्स को एकदम उस समय अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो उसके लिए अभी से रेडी होना होगा, है ना। जो ऑपरेशनल लॉजिस्टिक्स होते हैं उन्हें हमें थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ ये हो गई कि पॉलिटिकली और डिप्लोमेटिकली हम जिस तरह से यूएसए की मदद से या और भी जो इंटरनेशनल कंट्रीज़ हैं उनकी मदद से चाइना के जो इस समय प्रॉब्लमेटिक इश्यूज़ हैं, चाइना के लिए जो प्रॉब्लम का इश्यूज़ बने हुए हैं, जैसे South China Sea, Taiwan, Hong Kong, है ना, तिब्बत, तो ये जो इश्यूज़ हैं जो चाइना को परेशान करते हैं, इन इन पे हमें you know international और सारी कंट्रीज़ की हेल्प लेके चाइना पे दबाव बनाना पड़ेगा, ठीक है। इससे क्या होगा, चाइना you know जिस तरह से अपनी गलत एक्टिविटीज़ कर रहा है, पूरे वर्ल्ड ग्लोबल जो नेशंस हैं उन्हें परेशान करने की कोशिश कर रहा है, तो इससे you know हमें चाइना को जो आइसोलेट करने की जो you know diplomacy है उस पर थोड़ा सा काम करना होगा। नेक्स्ट बात क्या है कि जो मल्टीलेटरल रीजनल ग्रुपिंग्स हैं, जैसे कि जो चाइना को you know isolate करने या चाइना को इस बात पे ध्यान करने पे मजबूर करती हैं, उनका ये मकसद होता है कि चाइना इस बात पे फोकस करे कि they are not following you know international rules, ठीक है। जैसे क्वाड हो गया, क्वाड जो एसोसिएशन है इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए का, तो इस तरह के हमें एसोसिएशन को और स्ट्रेंथन करना होगा। नेक्स्ट बात यह है कि हमें जो अभी हमारा जो बायलैटरल एग्रीमेंट है, ठीक है, चाइना के साथ, उस पर हमें अपना थोड़ा सा काम करना होगा। जो बातें चल रही हैं अपेक्स बॉडीज़ के बीच, जो चाइना और इंडिया के जो अधिकारी हैं, सैन्य अधिकारी हैं, जो मीटिंग्स कर रहे हैं, उनमें हमें अपनी बातों को बहुत ही अच्छे से रखना पड़ेगा और चाइना को अपनी बातों हमें समझानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारे स्टेप्स हैं जो अभी लिए जा सकते हैं। आज के सेशन में बस इतना ही। Thank you so much. ये मेरा मेल दिया हुआ है O Aditya nine zero zero at the rate Gmail dot com. आप इस पर अपनी क्वेश्चंस यू नो भेजिए। और व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे कई सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े हैं, आप वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो thank you so much again and मिलते हैं कल।